Hello guys, good morning, welcome to my YouTube channel Abhinandan study point. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, मॉर्निंग सुबह 7 बजे करंट अफेयर्स की क्लास और मॉर्निंग सुबह 10 बजे मैथ्स की क्लास होती है, जो सभी प्रीवियस ईयर्स आए क्वेश्चन को सॉल्व किया जा रहा है। हम लोग अभी जो है साधारण ब्याज के एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जो है सॉल्व कर रहे हैं। दोस्तों, अगर आपने नहीं देखा है तो अभी पार्ट 2 हुए हैं, ठीक है, आप दोनों वीडियो को जा करके आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं और आप अपनी प्रैक्टिस को कर सकते हैं। दोस्तों, आपको बात करें करंट अफेयर्स की, दोस्तों मैं आपको इस पर 10 से 15 क्वेश्चन कराता हूं और सभी फुल फैक्ट्स के साथ। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें हमारे YouTube चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो दोस्तों, आज आपको दो वीडियोज़ और मिलेंगी जो कि आपके lekhpal यूपी, जो उत्तर प्रदेश lekhpal की 2020 की जो वैकेंसी है उसके बारे में जो है आपको फुल्ली आपको डिटेल आपको दी जाएगी और ssc के बारे में जो है आपको जानकारी दी जाएगी, जो आपका chsl जो आपका पोस्टपोन हुआ है और सभी के लिए। दोस्तों चलो उस वीडियो को ज़रूर देखें, काफ़ी बेनिफिशियल होगा आपके लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से, जो आपका क्वेश्चन ऑफ the day था कल का। हैंगझो चीन में होने वाले चौथे एशियाई पैरा खेलों के लिए शुभांकर क्या है? तो दोस्तों, जो मैस्कॉट दिया गया है, क्या है मैस्कॉट आपका? फीफी। ऑप्शन नंबर सी आपका जो है राइट आंसर होगा, ठीक है। जो चाइना में होने वाले हैं इसका नाम क्या है? फीफी। और दोस्तों, चीन के हैंगझोउ में 2020, दोस्तों चीन के हैंगझो में 2022 में 9 अक्टूबर से होने वाले चौथे एशियाई पैरा खेलों के शुभांकर का अनावरण किया गया। फीफी का डिज़ाइन जो है एक लियांगझू संस्कृति में जो कि एक डिवाइन बर्ड के रूपांकन से क्या है, प्रेरित है। और दोस्तों बात करें कि चौथे एशियन पैरा गेम्स के बारे में, ठीक है, 9 से 15 अक्टूबर 2022 तक क्या है आयोजित किए जाएंगे, जिसमें 22 खेलों को शामिल किया जाएगा। और इसके, ठीक है, इसमें क्या है, ताइक्वांडो और पैरा कैनो का क्या है डेब्यू भी होगा। ठीक है दोस्तों, आशा करते हैं आपको जो है सारा समझ में आ गया होगा, जो कि ये कि संस्कृति में क्या डिवाइन बर्ड के रूपांकन से क्या है प्रेरित है। ठीक है दोस्तों, आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है दोस्तों, विश्व हीमोफीलिया दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो दोस्तों आपका वर्ल्ड हीमोफीलिया डे को ऑब्जर्व किया जाता है, ये आपका किया जाता है 14 अप्रैल को। कब किया जाता है दोस्तों? 14 अप्रैल को जो है वर्ल्ड हीमोफीलिया डे सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं कि बीमारी और अन्य वंशानुगत कारण की जो रक्तस्राव विकारों के लिए इसके बारे में क्या है, जागरूकता बढ़ाने के लिए विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों बात करें कि हीमोफीलिया जो रक्त के थक्के बनने की क्षमता को क्या है, बाधित करता है। दोस्तों आपको जो बात करें कि आपका जो हीमोफीलिया है ये आपका जो है, अगर आपका ब्लड निकल रहा है, कहीं कटा हुआ है, तो ये थक्का बनने नहीं देता है। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों ये बताइए आपके बॉडी में रक्त का थक्का बनने में कौन सी विटामिन जो है काम आती है, बताइए। दोस्तों आपका जो है ये क्वेश्चन पूछा जाता है जीएस में भी, विटामिन के। ठीक है दोस्तों, आपका क्या करता है, रक्त का थक्का बनने में क्या है, मदद करता है। ठीक है दोस्तों। और आइए दोस्तों बात करते हैं आपका इसके 2020 थीम की। तो इसका थीम क्या है, गेट प्लस इन्वॉल्व्ड। क्या दोस्तों इसका थीम क्या है, गेट प्लस इन्वॉल्व्ड। ठीक है दोस्तों, क्या है, गेट प्लस इन्वॉल्व्ड जो है इसका। ठीक है दोस्तों, क्या है इसका थीम है 2020 का। आपसे दोस्तों थीम भी पूछा जाता है और ये कब ऑब्जर्व किया जाता है और किसके लिए किया जाता है। और दोस्तों आपसे ये पूछा जाता है कि विटामिन के की वजह से क्या है, आपका रक्त का थक्का बनता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट। तो दोस्तों नेक्स्ट है आपका अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अनुसार एशिया में 2020 में विकास दर बढ़ाने की क्या है, उम्मीद है। तो दोस्तों कितना उम्मीद बताया है आईएमएफ ने, तो दोस्तों आपका ये बताया है 0%। कितना सुन के आपको लगा होगा कि 0%। ठीक है, आईएमएफ ने कहा है कि कोविड-19 महामारी के कारण 2020 में एशिया में 0% वृद्धि देखी जा सकती है और ये लगभग 60 वर्षों में, कितना दोस्तों, 60 वर्षों में क्या है, सबसे खराब विकास परिवर्तन होगा। और आगे यह भी बताया है कि एशिया अभी भी गतिविधि के मामले में अन्य क्षेत्रों की तुलना में क्या है, बेहतर कर रहा है। तो एशिया अभी भी क्या है, बेहतर ही कर रहा है अन्य क्षेत्रों के मामले में। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं दोस्तों आईएमएफ के बारे में। तो आईएमएफ की जो एस्टेब्लिश्ड कब हुआ था, ये आपका 1944 में। कब दोस्तों, 1944 में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, वॉशिंगटन डीसी यूएस में। और इसके कितने मेंबर्स हैं कंट्रीज, 189 मेंबर्स जो हैं इसमें आईएमएफ में है। और इसकी हेड कौन है अभी, क्रिस्टलिना जॉर्जिया जी जो है इसके भी हेड हैं। ठीक है दोस्तों, सारा समझ में आ गया होगा आपको। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट है दोस्तों आपका, हाल ही में पूसा PUSA संस्थान नई दिल्ली में एक परिशोधन सैनिटाइजिंग सुरंग शुरू की है। निम्नलिखित में से किस संस्थान को पूसा संस्थान के नाम से जाना जाता है? दोस्तों जो है कृषि राज्य मंत्री दोस्तों कौन है इसमें बताइए, कैलाश चौधरी ने बताया कि राष्ट्रीय राजधानी में सरकारी अनुसंधान निकाय ICAR, क्या था दोस्तों, ICAR, Indian agriculture research एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है दोस्तों, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान द्वारा जो है विकसित एक प्यूसा परिशोधन और स्वच्छता सुरंग का क्या है, उद्घाटन किया है। और दोस्तों आपको बता दें कि सैनिटाइजेशन प्रोटोकॉल में पैर संचालित साबुन और पानी, ठीक है, निकलने के साथ साथ हाथ धोना और 20 सेकंड के लिए सैनिटाइजिंग क्या है, फॉगिंग भी शामिल होगी। ठीक है दोस्तों, उस टनल में क्या है, सैनिटाइजिंग जो है फॉगिंग भी शामिल है। ठीक है दोस्तों, सारा समझ में आ गया होगा आपको। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस रिजर्व bank गवर्नर को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के सलाहकार के रूप में शामिल किया है? तो दोस्तों ये किसको शामिल किया गया है? तो दोस्तों ये जो है आपका रघुराम राजन जी को क्या है, शामिल किया गया है। किसमें? IMF international monetary fund, इनके सलाहकार के रूप में। दोस्तों आपको जैसे कि अभी आपको हमने बता दिया है IMF के बारे में, ठीक है, अब आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि दोस्तों आपसे एग्जाम में जो है ये भी पूछे जाते हैं। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों नेक्स्ट है आपका पेटीएम जनरल इंश्योरेंस लिमिटेड के नए MD और CEO कौन है? तो दोस्तों बताइए कौन है? तो दोस्तों आपके जो है विनीत अरोड़ा जी हैं। कौन है दोस्तों? विनीत अरोड़ा जी जो है, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। विनीत अरोड़ा जी जो है पेटीएम के नए MD और CEO बनाया गया है। और दोस्तों बात करते हैं आपके पेटीएम के संस्थापक की। तो दोस्तों जो पेटीएम के फाउंडर हैं कौन है? विजय शेखर शर्मा। कौन है दोस्तों? आपसे ये भी एग्जाम पूछा जाता है, ठीक है। विजय शेखर शर्मा जी जो हैं आपके पेटीएम के फाउंडर हैं और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? नोएडा में है। कहाँ है दोस्तों? इसका मुख्यालय जो है आपका नोएडा में है, ठीक है दोस्तों। और इसकी स्थापना कब हुई थी? सन 2010 में हुई थी। कब हुई थी? 2010 में जो है इसकी स्थापना हुई थी। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों नेक्स्ट है आपका, हाल ही में किस bank ने ATM लेन देन पर लगने वाले शुल्क को माफ़ कर दिया है? तो दोस्तों ये कौन सा bank है जो ATM लेन देन पर लगने वाले शुल्क को माफ़ कर दिया है? दोस्तों ये है आपका SBI, State Bank of India जो है आपका ATM लेन देन पर लगने वाले सेवा शुल्क को माफ़ कर दिया है। तो आइए दोस्तों बात करते हैं आपके SBI के अध्यक्ष के बारे में। तो दोस्तों ये कौन है अभी? रजनीश कुमार जी हैं। कौन है दोस्तों? आपसे दोस्तों अभी जो cgl और chsl का एग्ज़ाम हुआ था उसमें जो है पूछा गया था कि SBI के अध्यक्ष कौन है? रजनीश कुमार। ठीक है दोस्तों, रजनीश कुमार जी जो है कौन है? SBI के अध्यक्ष हैं। और इसकी मुख्यालय कहाँ पे? मुंबई में है। मुख्यालय कहाँ पे दोस्तों? मुंबई में क्या है इसका हेडक्वार्टर है। और ये इसकी फॉर्मेशन हुई थी 1 जुलाई 1955 को। 1 जुलाई 1 जुलाई 1955 को जो है इसका क्या हुआ था, फॉर्मेशन हुआ था। और दोस्तों SBI की पहली महिला अध्यक्ष कौन है बनी है? अरुंधति भट्टाचार्य। कौन है दोस्तों? अरुंधति भट्टाचार्य जो है आपके SBI की पहली महिला अध्यक्ष बनी हुई हैं। ठीक है दोस्तों, होपफुली आपको सभी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। ठीक है, आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों नेक्स्ट है आपका world wide fund WWF India ने पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम के लिए अपना एम्बेसडर किसे बनाया है? तो दोस्तों ये जो है अपना एम्बेसडर जो है विश्वनाथन आनंद जी को बनाया है। किसको बनाया दोस्तों? विश्वनाथन आनंद जी को जो है अपना एम्बेसडर बनाया है WWF ने, वर्ल्ड वाइड फंड ने। दोस्तों बात करें कि विश्वनाथन आनंद जी जो है यह भारत के शतरंज खिलाड़ी हैं। विश्वनाथन आनंद जी जो है भारत के शतरंज खिलाड़ी हैं और इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न से भी सम्मानित होने वाले पहले व्यक्ति भी हैं। और ये जो है राजीव गांधी खेल रत्न से सम्मानित होने वाले पहले व्यक्ति भी हैं। कब? 1991 से 1992। कब दोस्तों? 1991 से 1992 में। ठीक है दोस्तों, आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट। तो नेक्स्ट है आपका विश्व विरासत दिवस हर साल कब मनाया जाता है? ठीक है, हर साल जो है कब मनाया जाता है, ये आप नहीं होगा, ठीक है, आपका जो है मिस्टेक है। विश्व विरासत दिवस हर साल जो है कब मनाया जाता है? तो ये दोस्तों आपका बताइए हर साल कब मनाया जाता है? तो दोस्तों बताइए कब मनाया जाता है आपका वर्ल्ड हेरिटेज डे? तो दोस्तों आपका जो 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस हर साल मनाया जाता है। और दोस्तों बात करते हैं आपका विश्व धरोहर दिवस की। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय धरोहरें और स्थलों पर की जाने वाली गतिविधियों के माध्यम से सांस्कृतिक विरासत को क्या है बढ़ावा देना है। जितनी सांस्कृतिक विरासत उनको क्या है बढ़ावा देने के लिए क्या है यह दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों बात करें कि इसकी 2020 के थीम की बात करें दोस्तों, आपसे थीम से भी आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, या फिर कोई बुक अगर आपको पब्लिश हुई है, थीम है, इन सब चीज़ों से क्या है, या फिर कोई डे ऑब्जर्व जब जब होता है सबसे क्वेश्चंस पूछी जाती हैं। दोस्तों इसका थीम क्या है? Shared culture, shared heritage and shared responsibility है। Again I repeat, shared culture, shared heritage and shared responsibility है। ओके दोस्तों, I think आपको सब समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों आपका नेक्स्ट है अचंता शरत कमल हाल ही में खबरों में थे, वह निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो दोस्तों ये जो है आपके टेनिस से जुड़े हुए हैं, टेबल टेनिस से जो है ये जुड़े हुए हैं। दोस्तों बात करते हैं कि भारतीय टेबल टेनिस के दिग्गज अचंता कमल जो हैं इंडिया के हैं, ठीक है दोस्तों। और ये अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन द्वारा जारी नवीनतम पुरुष एकल रैंकिंग में 7 स्थान चढ़कर 31वें स्थान पर पहुंच गए हैं। कहाँ पे दोस्तों? 31वें स्थान पर जो है ये पहुंच गए हैं। और दोस्तों कमल अब पुरुषों की एकल में सर्वोच्च, ठीक है, रैंक में पहले भारतीय हैं। कौन है दोस्तों? पहले भारतीय पैडलर हैं। जो कमल अब जो है पुरुषों एकल में जो है सर्वोच्चतम रैंक वाले पहले भारतीय पैडलर हैं। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया होगा आपको। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट। तो दोस्तों नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन ऑफ the day. इसका दोस्तों आपको कमेंट करके इसका आंसर ज़रूर देना है। ज़्यादा से ज़्यादा आपसे कमेंट करके इसका आंसर ज़रूर दीजिए। आपका क्वेश्चन है, एशिया का नंबर 1 स्पोर्ट्स टेक देश कौन सा बन गया है? Which became Asia's number 1 sports tech country? China, India, Bangladesh, Sri Lanka. तो दोस्तों आप इसका आंसर कमेंट करके ज़रूर दें। और दोस्तों आशा करते हैं आप इस वीडियो को डेली देखते होंगे, डेली शेयर भी करते होंगे। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें हमारे YouTube चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you.